कुसमायोजन के बारे में बताएंगे। तो आज हम लोग पढ़ेंगे कुसमायोजन, Maladjustment. देखिए मानसिक स्वास्थ्य, कुसमायोजन की परिभाषा। जो कुसमायोजन की परिभाषा है, डेफिनेशन ऑफ Maladjustment, तो वैज्ञानिक दिए हैं। देखिए आईजेक के अनुसार, जो वैज्ञानिक हैं आईजेक, इनके अनुसार जो है कुसमायोजन की परिभाषा, यह वह अवस्था है, कुसमायोजन वह अवस्था है जिसमें एक व्यक्ति की आवश्यकताएं तथा दूसरी ओर वातावरण के अधिकारों में पूर्ण असंतुष्टि होती है। अर्थात कि जब किसी व्यक्ति का व्यवहार न केवल दूसरों की बल्कि स्वयं की प्रगति में बाधक हो तथा उसके परिणाम स्वरूप उसका न केवल विरोध किया जाए बल्कि घृणा भी की जाए, तो ऐस, ऐसा उस व्यक्ति के समक्ष अनेक प्रकार की समायोजन संबंधी समस्याएं उपस्थित कर देता है। तो यह जो अवस्था जो है, यह जो है कुसमायोजित अवस्था हो जाती है। अर्थात किसी व्यक्ति के किसी व्यक्ति के उस व्यवहार को कुसमायोजित व्यवहार कहा जा सकता है जिसमें वह सामान्य ढंग से कार्य नहीं कर पाता। व्यक्ति का वह जो है व्यवहार जिसमें वह जो है अपना कार्य सामान्य ढंग से नहीं कर पाता है। तो देखिए कुसमायोजित व्यक्ति के लक्षण विशेष, features of maladjustment individual. तो फर्स्ट देखिए, सामान्य ढंग से कार्य नहीं कर पाना। व्यक्ति जो है सामान्य ढंग से कार्य नहीं कर पाता है। उसकी जो है आंतरिक आवश्यकताएं जो होती हैं, आंतरिक आवश्यकताएं तथा बाहरी आवश्यकताएं जो होती हैं, उसके बीच जो है असंतुलन की स्थिति पैदा हो जाती है। अर्थात जब व्यक्ति अपने आप को या अपने विचार को जब किस, किसी स्थिति या परिस्थिति से संतुलित नहीं कर पाता है तो वह स्थिति जो है कुसमायोजित स्थिति हो जाती है। कुसमायोजित व्यक्ति अपनी इच्छाओं और वातावरण के बीच समायोजन नहीं कर पाता। जो कुसमायोजित व्यक्ति होता है वह अपनी इच्छा और वातावरण के बीच सामंजस्य नहीं स्थापित कर पाता है। कुसमायोजन के कारण, काजेज ऑफ Maladjustment. कुसमायोजन के क्या कारण हैं? कुसमायोजन के कई कारण हो सकते हैं, कई कारण होते हैं, पर दबाव जो होता है कुसमायोजन का एक अवरोधक होता है या बाधक होता है। जैसे जब व्यक्ति अपने दबाव, अपने आप को जो है या अपने विचार को किसी स्थिति या परिस्थिति से संतुलित नहीं कर पाता है तो वह स्थिति जो है दबाव की स्थिति है, स्थिति हो जाती है। अर्थात जब दबाव बढ़ता है तो समायोजन की प्रक्रिया में जो है जो है समायोजन की जो प्रक्रिया होती है, सामंजस्य स्थापित करने की प्रक्रिया होती है, वो कुसमायोजित हो जाती है या कुसमायोजन में बदल जाती है। कुसमायोजन के कई का, के कारण इस प्रकार से हैं, जो है कुसमायोजन के कारण कई हैं। देखिए, पारिवारिक कारण, causes of sorry family causes. देखिए, सदस्यों की विचारधारा। एक परिवार में जो है कई तरह के सदस्य होते हैं, कई तरह के लोग रहते हैं, जो है उनकी जो है अपनी अलग-अलग विचार धारा होती है, कहने का जो है अलग-अलग विचार होता है। तो उस जो है सदस्यों में जो है अलग-अलग विचारधारा होती है, जिससे जो है आपसी जो है तालमेल नहीं बैठ पाता है और जो है यह स्थिति जो है क्या हो जाती है, कुसमायोजित हो जाती है। आपसी तालमेल नहीं बैठ पाने के कारण जो है कौन सी स्थिति पैदा हो जाती है, कुसमायोजित स्थिति में बदल जाती है। अभिवृत्ति का विरोध, हर व्यक्ति की अपनी अपनी अलग-अलग अभिवृत्ति होती है, कहने का तरीका होता है, तो उनका जो है विरोध भी एक प्रमुख कारण है। तलाक व अलगाव, परिवार में जो है तलाक जो है रिश्तों का टूटना या अलग हो जाना, एक दूसरे से जो है अलग हो जाना भी एक प्रमुख कारण है। शोक या मृत्यु, विघटित और विघटित परिवार, शोक किसी जो है व्यक्ति की जो है मृत्यु हो जाना तो उससे जो है दुख होता है। और विघटित परिवार, टूटते हुए रिश्ते, परिवार का जो है विघटित हो जाना मतलब टूट जाना, अलग हो जाना, ये भी जो है एक कारण है। सेकंड है संवेगात्मक कारण, इमोशनल कॉजेज। इमोशनल कॉजेज, व्यक्ति का संवेगों, अपने व्यक्ति का जो है अपने संवेगों पर नियंत्रण रखने में असफल होना। व्यक्ति जो है अपने संवेग जो होते हैं उस पर जो है नियंत्रण नहीं कर पाता है। क्रोध, तनाव और निराशा की स्थिति जो है पैदा हो जाती है, जिसके कारण जो है क्रोध, व्यक्ति को जो है क्रोध की स्थिति, क्रोध और तनाव की स्थिति जो है उसके अंदर पैदा हो जाती है, जिससे वो जो है आ, कोई भी कार्य करने में असफल हो जाता है, उसमें जो है सामंजस्य नहीं स्थापित कर पाता है। और जब उसको जो है असफलता हासिल होती है, निराशा होती है, तो उसको जो है असफलता भी होती है उस कार्य में, जिसके कारण वह कुसमायोजित हो जाता है।
थर्ड देखिए, स्वास्थ्य के कारण, हेल्थ कॉजेज, शारीरिक रोगों से ग्रसित व्यक्ति का जो है शारीरिक रोगों से जो शरीर में जो है कई तरह से कई तरह से रोग जो हो जाते हैं, प्रॉब्लम हो जाती है, डिजीज हो जाती है, बीमारी हो जाती है, जिसके कारण जो है व्यक्ति जिसके कारण जो है व्यक्ति समाज में जो है सामंजस्य नहीं स्थापित कर पाता है, तो ये स्थिति जो है कुसमायोजन में बदल जाती है। नेक्स्ट है आर्थिक कारण, इकोनॉमिक कॉजेज, आर्थिक संसाधनों की कमी, आर्थिक धन से जुड़ी जो है संसाधनें हो उसकी कमी होना, गरीबी, व्यक्ति का जो है गरीबी में जो है जीवन यापन करना, बेरोजगारी, अगर व्यक्ति बेरोजगार है, लाचार है, जैसे कोई भी कार्य कर रहा है उसमें नहीं सफल हो पा रहा है, तो इस ये भी जो है एक प्रमुख कारण है। नेक्स्ट देखिए अन्य कारण, मिसलेनियस कॉजेज, इसमें देखिए अशिक्षा, व्यक्ति का जो है शिक्षित न होना, व्यक्ति अगर शिक्षित नहीं है तो समाज में जो है सामंजस्य सामंजस्य नहीं स्थापित कर पा कर सकता है। अधिक बड़ा परिवार और जो है व्यक्ति का जो जैसे समाज में जो है जो जो व्यक्ति जिस परिवार में रह रहा है उस परिवार का जो है आकार बड़ा होना, जैसे संयुक्त परिवार में रहना। व्यक्ति का जो है नशे का सेवन करना, नशे की जो है लत लग जाती है, सेवन करना भी एक प्रमुख कारण है। नैतिक शिक्षा की कमी, नैतिक जानकारी जो है की कमी होना, अनुशासन की कमी, व्यक्ति में जो है अनुशासन की कमी का कमी भी एक प्रमुख कारण है व्यक्ति का जो है सामंजस्य स्थापित करने में, ये जो है प्रक्रिया कुसमायोजन में बदलने में ये भी अनुशासन भी प्रमुख कारण है।